यह देखिए लोग यहां बताते हैं आज भी जिन्नात का साया यह देखिए इसके अंदर हैं खूफिय सुरंगे एक नहीं कई हैं कि इसके अंदर देखाया बहुत ही ज्यादा खतरनाक डर लगने गया डर तो लग रहा मुझे यार अब दर तो बहुत लग रहा है फिर भी मैं यहां पर देखिए चुमकादर कितने यहां पर इसके नबर तो अब कर दो कि अधिए वैलकम टू माई नूव विलोग उम्मीद होगी आप सब लोग ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूंग तो मैं आपको बता दूँ कि आज माया हूं फिरोजशा तुगलक के किला के अंदर य इसकी जानकारी में आपको देंगे तो मैं यहां पहले टिकेट लेता हूं यहां पर टिकेट है 25 रुपए का तो मैं अब टिकेट यहां से लेता हूं फिर अंदर चलके आपको बताऊंगा तो बने रही है इसी ब्लॉग में यहां पर हमारी यह दोस्त है कलीमा यह टिकेट लेकर जा रहा है यहां से टिकेट लिए हैं फिरोशा कोटला के अंदर जाने के लिए हमें पड़ा है 25 रुपए का यानी पचासों विजट करके हम दो लोग गए तो हम इस के लिए के अंदर जाने वाले हैं जानकरी लें तो हम यहां से ले सकते हैं फिरोशा कोटला के तालु होगा सभी माना जाता है यह भड़ा खोंखार किला है बाएं डशकार और लोग ila डृते भी आने से यह बहुत ही पुरानी जगह है ए सिरोश्चा तुलक के दौर में या बनाई यह थी और लोग банा यहाँ यहाँ पर जिननाथों का अभी मैं इसका ज़imes आपको इतिहास कुछ इस तरह से है कि उन्होंने एक किला बनाया था तोगल obligation बाद किला फिर उनके उसी है यानि की नदी के पास में है वहांपर पानी की किमी नदी के पास में इसलिए इस किला को तामीर किया गया था फिरोश्चा तुगलक के द्वारा तो हम आपको बता देंगे इसकी हम तारीख भी आपको बताएंगे तो आप देख सकते हैं तमाम खंडर जो हैं इस तरह का खंडर हो चुका और यह डरने का मतलब एक विस्था यह है कि य यहां पर एक सफाई कर रखी है यहां पर क्योंकि पहले ऐसी सफाई नहीं थी फिरोश्चा तुगलक बादिशा के दौर में तो बहुत अच्छा यह स्पेशल बना वह होगा यानि कि यह किला इसमें आप इतनी सफाई कर दिया है यहां पर और यह देखिए यहां पर किस त से तरवाज आप देख सकते मेरी वीडिव के अंदर और यहां पर लोग डरते भी हैं यह कबूतर देखी कहा बैठा और ये सुरंग जैसे बन हुई हैं यहां पर बहुत जैसे बनोइओी है यहां बहुत जादा खत्रा मौजूद होता है यह देखिए आप क्योंकि इस इस किला में लोग आते नहीं जलदी क्योंकि बताते हैं कि यहाँ पर जिन्नातो का यह लोग को मेरे विली नहीं लोग बताते हैं यहाँ और इस तरह सिरी खंडर जैबसा बना हुआ है यहाँ हम यहाँ से आaci है तो आपको मैं जूम करकर दिखाऊँ इस रास्ते से आउए थे जो अभी अभी यहां पर आपको एक तीज और खास पता लगेगी कि यह अपने दोर में बहुती सुन्दर किला था अपने दोर में बहुती जादे इस्पेशल किला था तो आप देख सकते हैं अभी इस रंग भ लोग लग वो अपने कैदियों को जिस तरह से जेल में रखते थे इसी तरह से वह आपको जेल भी दिखाएंगे बहाँ पर बहुत सारे चिमकादर मौजूद है और यह पूरा खंडर है यहाँ पर लोग आने से भी डरते हैं और हम आपको यह भी बताएंगे के जामिया मस्ज हुई होगी तो अब उधर चलते हैं तो तुम्हार वाई हिम्मत हारने वाला तो नहीं है बिल्कुली भी क्योंकि मैंने वादा किया है आपको दिल्ली के स्पेशल के लिए भी दिखाऊंगा विलोग दिखाऊंगा और इतिहास एक जानकारी भी आपको मैं दूंगा अभी तो मैंने आपको से टेलर दिखाया जो मैंने आपको भी आसपास जो जगाया दिखाई महराब जैसी मैं आपको इसके अंदर सब कुछ दिखाने वाला हूं आनने की बात है कि सरकार ने यहां पर कितनी हिफाज़त की है इसके लिए कि पत्थ्रों का उसदौर में किस तरह से इंट्रेस्ट आएगा आपको इसी वीडियो में तो बने रहे पूरी ब्लॉग में लगाता है आपको बता दें कि इसको लोग भूद बंगला भी कहते हैं यानि कि यह दिल्ली का पाचमा शहर है और यह काफी बड़ा इसको जो किला है इसमें लोग बताते हैं कि जो पुरा पुरा एरिया मैं कवर करूंगा तो बिलॉग में अन्ट रहे न यह मेरे पीजिये है फिरोशा तोगलक का मकबरा यह है पहले तो बहुत अच्छा था अब यह तोट गया यानि कि यह श्की हालत गंबिर वह गई यह बना है तो आप काफी पराना हो गया है 2022 चल लगा यह त ये देखिए आप कुत्ता सो रहा है ये ये जेल बने हुई है आपको जेल टैप की नजर आती होगी आप देखें ये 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 जेल है और इसमें बहुत सारे चिमकाद रही है यहाप लोग मननत मांगते हैं ये देखिए आप ज़रा ये किसी ने अपनी अर्जी लगाई है और ये गुलाब के फूल पड़ूँए हैं और ये सुरंग जैसे यहाँ पर मौजुद आपके होगी यहाँ पर ये ताला बंद कर दिया यानि कि पूरी चीज को ये बंद कर दिया बिलकुल क्योंकि बताते हैं कि यहाँ पर जिन्नातों का भी साया है और शैतीन यहां पर रहत आता था और इसके बहुत सारे दर्वाजे भी हैं हाद दर्वाजे पर गेट लगा हुआ है आप देख सकते हैं यह दर्वाजा यह देखे लाल धागा बांद के रखाए इस तरह का यह इंटरफेस है पूरी जेल का तो यहां पांच बज़े के बाद तो मतलब यानि कि यहा आए कि देखें यहां पर खत्राई खत्रा आए सिर्फ कुछ नहीं देखिए अंधेरा कायम में बलुक होती है अब बताव अब ड्राबने जगा है नहीं यह देखिए इस तरह का किला यह है जो कि इंसान को तब डर लगाए इसके अंदर आने से जो मैं आया हूं से लेक्श कि यही सारे वो किले हैं जो मैं आपको बताने वाला था इस किला के अंदर श्रोशत तुगलक के अंदर जो जेल के यह दरवाजे हैं मौजूद यह देखिए यह दरवाजे हैं यहां पर लोग बताते हैं कि जिन्नातों का विसाया है यानि कि शैतिन यहां मौजूद है तो मैं आपको पीछे का इंटरफेस दिखाता हूं कि इस तरह का पूरा काफी मकान जैसे बनुगा पत्थो या सकते और अगर बत्तियां देखिए आप अगर बत्तियां लगवी हैं और इस तरह से मन्नत मांगते हैं को गुलाब की फूल भी पड़ हुए कि कितनी बड़ी है जो फिरोशत तोलग ने बनवाई थी मजा तो आपको आता होगा कि मैं इस तरह की खूफिय चीजा आपको दिखा रहा हूं देखिए भई यहां पर मस्जिद जामिया भूवी आपको दिखाऊंगा भई अब इसको उपर चलते हैं अब मस्जिद के अंदर हम जा रहा है हूँ जामिया मस्जिद है यह इसका नाम है जामिया मस्जिद यहां यह देखिए लोग चपल निकालकर अंदर गए और इस तरह का यह बनवा है कि यहां पर गुजारिश जूते चपल गेट बाहर उतारे आप जिम में जिम्मेदार होंगे इसके यहां पर देखिए और लोग सजबी कहते हैं कि यहां पर देखी व्यापको भी जो और आप ने देखी थी और जो लोग खेड ले थे यहां पर पत्दिन अपने आपसे पे ऐसा लग रहा है कि यहां पर जैसे की बुजू बनाया जाता हूँ नमाज के लिए देखिए अलग लग पत्थर रखुए हैं आपको मस्जिद दिखा दिए उपर जाकर मस्जिद हो यह देखिए लोग यहां बताते हैं आज भी जिन्नात का साया है यह देखिए आप इस सुर अब तो आपने फिरोश्टा कोटला भी किला देखा है मैंने अभी आपको दिखाया भी यार दोस्तों और मैं अभी आगे आपको दिखाऊंगा अभी क्योंकि भी कुछ जगाए बाकी है जहां पर भी मैं पहुंचा भी नहीं हूँ और हमारी कलीम ही हमारे साथ में यह तो हम जरा आपको पीछे ले चलते हैं अभी कुछ जगाया बाकी है जो खूफिया सुरंग है हमारे भाई मिले यह भी व्लॉक कर रहे हैं तो रास्ते में मिल गए थे इसी के अंदर फिवसा तुगलक के अंदर यह नहीं जो किला इसके अंदर मिल गए तो भाई आपका दाम क थे और इसके वारे में बता रहे थे इस किला के बारे में तो थैंक्यू का भी अच्छे लगा आप से मिलकर लगे रही है विलोग अपना चलते हैं ठीक है तो दोस्ता हुए हम आपको आगे ले चलता हूं बहाँ पर हम आपको दिखाने वाले बाबली यह क्ले के लिए करीब से स्कूमे को दिखातां यह कुए है ने बाबली कुए और यह बंद कर दिया है क्योंकि अंदर नहीं जाने दे रहा है किसी को भी झूंकए आप लाकर वाहा है पानी लोग निकालते थे और यह दो मंजिल है कम से करीवन देख दोस्तों यह देखिए यह राजाओं का ओफिस है और यह है बावली कुणा इस कुणा को बंद कर दिया यान कि हिसार कर दिया इस कुणा को नहीं जा सकता है और यहां पर एक चीज और भी है कुण के पास में आपको यह जो लाइन दिखी होगी जो बंद कर दिया है चारों तरफ यहां भी लोग मनत मानते हों बनात बताते हैं कि यहां पर जिन्नात है मुरादे भी पूरी होती है और यह आफिस है राजाओं को जिस तरह हम आपको बता दी यह और यह कुणा है इसके अंदर अलाव कुछ जगाएं सेव कर दीए क्योंकि जो कुणा है बाबली कुणा को बंद कर दिया है इस तरह से जैसा बोलते हैं भूल बलेंगा की तरह कलीम भाई कहां गए यह देखिए हैं आप यह देखिए कितना खुबसूरत है यहां पर भूल बलेंगा यह समसला आए अबी भी अभी जितनी आपको ड्राबनी जगह दिखाई यह जिननातों कर बसेरा की जगह और इस तरह का यह किला जो है यह बहुत मजबूत है यानि 1354 से आप आकड़ा लगा सकते हैं हजारीयों साल पराने यह किला है इतना मजबूत है बहुत ही ज्यादा तो यहां पर एक सुरंग भी मौझूद है वो सुरंग में आपको जरू खास दिखाऊंगा और यह गार्डन उसमें सफाई भी कर रखाए और यहां पर इस तरहा से बनाया जाल जैसी को भी आना यहां पर अब मैं चलता हूँ आगए इसके मैं किला के उपर हो और यह सुरंग है यहाँ पर तो मैं इस सुरंग आपको ले चलता हूँ यह रास्ता है अंदर जाने की खूफिया रास्ता कि देख सकते हैं आप इस तरह से यह अंदर जाना और अंधेरा देखिए कितना है यहाँ पर यह देखिए कितना अंधेरा है जाजा रानी कुछ करते होंगे और ये अंदेहरा काय में बिलकुल कते हैं आई ये बाहर आई ये ये अंदर सुरंग आंगर आने लिए मना था और सिर्फ मैं आया हूं यहाँ पर देखिए ये सुरंग मनुवी हैं बहुती ज्यादा खतरनाक डर लगने गया डर तो लग रहा मुझे यार क्योंकि जिस रास्ते समाया हूं तो डर लगने की बात है देखिए में गेट है सुरंग का विलकुली लोग बताते हैं कि इसमें बहुत सारे चिमकादर और यहां पर डर वाली बात और सुरंग है पूरी कति यह अंदेहरा देखिए और इस सुरंग में सब को न में देते हैं जल्दी है कि इसाब डर तो बहुत लग रहा है फिर भी मैं यहां पर देखिए सो टैप काई देखिए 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 चिमकादर कितने हैं यहां पर स्केंबन और यह पूरी सुरंग बनों कुई है हूँ है है हमें आर नम कि अपर आक इनका में है तो दोस्तों यह ऑपना च्रहँ कर दी तो दोस्तों यह भी अपना चाप बेंका तो यह आपको इनका नाम है मुहम्मद आसिफ और आपका नम क्या है मनीज चौधरी तो काफी अच्छा लगा है किलाम में यहार वैसे यहां पर जो लोगों ना दाड़ा दिया ना तो इससे यह लगता है यह पुराने किलाम लिए पहले खंडर था यहां की जो सरकार है उसने बहुत कुछ कर दिया यहां पर क्योंकि यहां पर लोग गूमने आते हैं उसका चार्ज भी आता है और अब गूमने आते हैं तो अच्छा भी लगता है लोगों को तो इसलिए इनकी एहमियत बढ़गी लोगों की नजर में तो मैंने आपको जो अभी सुरंगे भी दिखाई थी तो सब्सक्राइब करते हैं यहीं पर चलते हैं मिलते हैं नेक्स्ट विलॉग में इसलिए